Hi everyone, this is Pawan Sharma. इस वीडियो में हम दो चीज करेंगे। एक, हम आपको एक निफ्टी का वीकली स्ट्रेटजी प्रोवाइड करेंगे जो रहेगा फिफ्थ ऑफ अक्टूबर के लिए, मतलब कमिंग वीक के लिए नहीं, उसके आगे के वीक के लिए हम टारगेट लेकर चलेंगे, because आने वाली वीक में थोड़ा सा लॉन्ग हमारा एक वीकेंड बनेगा, उसके बेसिस पे हम वो स्ट्रेटजी डिस्कस करेंगे। उस स्ट्रेटजी के लिए हम निफ्टी को वीकली बेसिस पे भी एनालाइज करेंगे। आप जानते हैं कि हम आपके लिए एक वीडियो लेकर आते हैं एवरी वीक, जिसमें हम सिर्फ निफ्टी को डिस्कस करते हैं, जहां पर हम मार्केट का अगले वीक में क्या आउटलुक रहेगा वो हम डिस्कस करते हैं। तो वो भी हम इस वीडियो में करेंगे। तो अगर आपका आइडिया या आपका आउटलुक इंट्राडे को लेकर है कि आप सिर्फ इंट्राडे निफ्टी एनालिसिस जानना चाहते हैं, उसके लिए फिर आप हमारा जो रेगुलर वीडियो है वो देख सकते हैं। थोड़ी देर बाद वो भी अपलोड हो जाएगा, वहां पर हमने स्पेसिफिकली इंट्राडे ही डिस्कस किया है। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी स्ट्रेटजी और वीकली एनालिसिस। और अगर अभी तक आपने हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज यार अभी जाके सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कीजिएगा। इस तरह की वीडियो के लिए अगर आपको नोटिफिकेशन चाहिए तो उसके लिए बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। और अगर वीडियो पसंद आती है, कंटेंट पसंद आता है तो कमेंट और लाइक करना मत भूलिएगा। और जो भी लेवल इस वीडियो में डिस्कस करेंगे बाय सेल रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं, वो आपको समझाने के लिए। In case you are taking a trade on these levels you must consult with your financial adviser before taking those. चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि हमारा निफ्टी को लेकर क्या आउटलुक है, ताकि हम उसके बेसिस पर वो स्ट्रेटजी डिजाइन कर सकें। सबसे पहले देखिएगा कि निफ्टी ने अभी रिसेंटली क्या किया है। पहले तो निफ्टी ने एक बड़ा सा मूव लिया यहां से, उसके बाद एक फॉल आया, उस फॉल के साथ में एक अच्छा सा कंसोलिडेट किया, तो ये हमारा बना डिमांड जोन, डिमांड जोन एक ये आप कह सकते हैं वन, और ये डिमांड जोन टू बनेगा। उसके बाद में एक ब्रेकआउट आया, उसके बाद में वापस एक, इसको कहते हैं करेक्शन या आप कहेंगे रिट्रेसमेंट, रिट्रेसमेंट, ठीक है। जब वर्ड रिट्रेसमेंट आया तो हम वहां पर प्लग कर सकते हैं या प्लॉट कर सकते हैं रिट्रेसमेंट को भी। तो पहले हम देखते हैं कि हमारे पास में यहां से लेके यहां तक का क्या रिट्रेसमेंट बन रहा है, तो आप यहां पर क्लिक करेंगे और प्लॉट करेंगे तो ये तो हो गया करंट लेवल। आप यहां पे आपको मैं कुछ चीज समझाना चाह रहा हूं, उसको ध्यान समझेगा। पहला ये है कि जहां पर हम 61.8 की बात करते हैं तो मैंने कई बार आपसे बताया है कि most of the time market क्या करती है, इस लेवल को टच करती है और यहां से बाउंस बैक करती है। दो तीन साल से क्या हो रहा है, 78.6 भी इंक्लूड होना शुरू हो गया है। तो पहले तो इस लेवल को हम ज्यादा इंपॉर्टेंस देते थे दैट 61.8 पे अगर मार्केट अपने आप को या पर्टिकुलर स्टॉक अपने आप को होल्ड कर लेता है, वहीं से बाउंस करता है तो सही है, अदरवाइज वहां पर हम ट्रेंड रिवर्सल की बात करना शुरू कर देते थे। बट आजकल थोड़ा सा और ट्विस्ट हो गया है, 61.8 के साथ साथ में 78.6 भी कहीं कहीं इंक्लूड किया जाने लगा है। अब ट्रेंड रिवर्सल की बात करते हैं हम 78.6 के नीचे, ठीक है। तो हमारे पास क्या क्या स्कोप है, हमारे पास स्कोप है यहां पर 19600 का और फिर नीचे 19440 का। तो ये आपका 61.8, ये 78.6 रहेगा। तो हम मान सकते हैं कि आने वाले वीक में निफ्टी 19600 को टच कर सकता है। तो यहां से बाउंस करा तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो यहां पर वापस आके नीचे गिरेगा। और अभी मार्केट के लिए एक अच्छी न्यूज भी है, वो है जेपी मॉर्गन का डेट फंड्स को अपने इंडेक्स में, इंडियन डेट जो हमारे बॉन्ड्स हैं उनको अपने इंडेक्स में इंक्लूड करना। उससे क्या फायदा होगा कि उम्मीद किया जा रहा है जो हमारा डेट मार्केट है उसका ओवरऑल जो वैल्यूएशन है वो मोर देन 300 बिलियन का है। तो कुछ नहीं तो 20 25 10% एक्सपेक्ट भी करें तो 20 25 30 बिलियन डॉलर इनफ्लो आ सकता है इंडियन मार्केट में in a very short time. तो उसको देखते हुए मार्केट में ये लेवल भी काफी इस टाइम पे अट्रैक्टिव देखा जा रहा है कि मार्केट यहां से बाउंस बैक कर सकता है। So let's see how is gonna work. But अब करेगा नहीं करेगा क्योंकि आने वाले वीक में हमारे पास में मंथली एक्सपायरी भी है, उसको देखते हुए हम इन्हीं बेसिस पे एक अपना स्ट्रेटजी भी डिजाइन करते हैं। तो यहां पर हमारे पास ये हो गया। अब यहां पर एक और चीज भी ध्यान रखिएगा कि ये जो लेवल है और ये जो लेवल है, यहां पर मार्केट ट्रेड करा तो हम क्या कर सकते हैं, हम मार्केट को इस लेवल पे which is coming around 19850 और इस लेवल के नीचे हमारे पास 19200 है। सो can we से कि हम दोनों लेवल को यहां पर डिस्कस करें, मतलब इंक्लूड कर लेते हैं अपनी स्ट्रेटजी में, तो एक बड़े रिजल्ट निकल के आएगा। चलिए उसको डिस्कस देखते हैं कि हमारे पास क्या क्या अपॉर्चुनिटी है। उसके लिए हम जा रहे हैं, आ, मैं यूज करता हूं ऑप्स्ट्रा जो है, ये प्रमोशन वीडियो नहीं है तो अदरवाइज वो मत सोचिएगा। मैंने पहले ही प्लॉट करके रखा हुआ है। यहां पर मैंने क्या किया है मैं आपको दिखाता हूं, थोड़ा सा इसको बड़ा कर देता हूं। So I will show you here. तो आप ध्यान इस पे दीजिएगा, हमने क्या किया है यहां पर, एक लॉट, वन लॉट फिफ्थ अक्टूबर का कॉल, ये कॉल है, ये पुट है, ये पुट है, ये कॉल है। एक लॉट फिफ्थ ऑफ अक्टूबर का कॉल हमने सेल किया है। एक लॉट हमने पुट 19300 का फिफ्थ अक्टूबर एक्सपायरी का, इसलिए मैंने कहा था कमिंग एक्सपायरी नहीं, नेक्स्ट एक्सपायरी हम डिस्कस कर रहे हैं। एक हमने यहां सेल किया। अब इससे क्या होता है, दोनों को जब हम सेल करते हैं तो यहां पर हमारा 1.5 लाख के आसपास कैपिटल रिक्वायरमेंट लगता है। तो हम नहीं चाहते कि हमारा जो कैपिटल रिक्वायरमेंट है 1.5 लाख लगे। उसको देखते हुए हम थोड़ा सा यहां पर इसको कवर कर लेते हैं। कैपिटल रिक्वायरमेंट को कम करने के लिए हम क्या करेंगे, एक लॉट 19300 का जैसे इसके साथ मैच करेंगे, हम नेक्स्ट एक्सपायरी का बाय करेंगे और यहां पर हम एक लॉट और बाय करेंगे to cover the previous leg. इसमें हमारा देखिए हमने यही देखा था ना 19200 और 19850 से ऊपर, तो ये हमारा सेफ रेंज बन गया, सेफ रेंज।
यहां पर हमारा कैपिटल रिक्वायरमेंट लगभग पचास हजार के आसपास लगेगा। मैक्सिमम रिस्क हमारा रहेगा फोर पॉइंट थ्री के, मैक्स रिवॉर्ड रहेगा लगभग ऑलमोस्ट मैं कहूंगा वन रेशियो वन है, थोड़ा सा रिस्क साइड ज्यादा है, बट फिर भी यहां पर एक और अपॉर्चुनिटी है, हम यहां पर एडजस्ट कर सकते हैं। दूसरी बात, लॉन्ग वीकेंड का हमारे डेफिनेटली यहां फायदा मिलेगा, ठीक है। तो करंट रेंज के हिसाब से, करंट रिट्रेसमेंट के हिसाब से हमारी आने वाले जो आउटलुक है, ये मैंने नीचे की रेंज को यहां से क्यों लिया है वो मैं आपको दिखाता हूं। चार्ट पे चलते हैं वापस से, इसको वापस से मैं अपना नॉर्मल कर लेता हूं और यहां पे देखिएगा, ये जो पहले मार्केट ने कंसोलिडेट किया था, ये इस जोन में कंसोलिडेट किया था। तो ये जो जोन वन है, मैंने इसको इस वक्त इसका जो लो है उसको टारगेट करते हुए किया है, और जो अपर जोन है वो यहां पर देखेंगे ना आप, ये वाला, इसको देखते हुए मैंने टारगेट किया है। तो इसीलिए मैंने इस रेंज में मार्केट को क्लोज होते हुए देखना है। हाँ, अगर मार्केट कल इमीडिएटली फॉल भी करता है तो जैसे आपने देखा मैक्सिमम लॉस आपका माइनस फोर पॉइंट थ्री है, तो हम ऊपर की रेंज को कम कर लेंगे। ऊपर की रेंज कम करेंगे तो उससे क्या बेनिफिट होगा, हमारे पास नीचे की रेंज नाइनटीन थाउजेंड तक शिफ्ट कर सकते हैं। तो as of now this is the current range. कोई भी चेंज रहेगा तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम पर, उसमें मैं आपको लाइव अपडेट कर दूंगा, उसका, उसका लिंक आपको यहां मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अदरवाइज अगर आप सर्च करते हैं तो ये हमारे टेलीग्राम चैनल का नाम है, सर्च करने से आपको वैसे भी मिल जाएगा। तो इसको जरूर कीजिएगा क्योंकि इसका कोई भी अपडेट रहेगा मैं आपको टेलीग्राम पर ही बताऊंगा, क्योंकि लाइव मार्केट में सबसे फास्ट यही कम्युनिकेशन हमारे पास में रहेगा, ठीक है। तो ये रहेगा हमारा आने वाले वीक का आउटलुक और स्ट्रेटजी, और आगे भी ऐसी स्ट्रेटजी मिलती रहेगी, उसके लिए हमें सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो में guys, until then take care, have a nice day, bye bye.